My dear and lovely students, पिछली क्लास के अंदर हमने Air and Water आपका चैप्टर नंबर 8 जो है इसको कंप्लीट पढ़ा था हमने, और साथ में ही इसकी एक्सरसाइज भी की थी। तो अगर आपने नहीं किया है या इस चैप्टर को नहीं देखा तो पिछला वीडियो ज़रूर देखना एक बार, उसमें आपको पूरा लेसन जो है वो समझ में आ जाएगा। इसका सर्कल द करेक्ट आंसर जो है हमने कंप्लीट कर लिया एक्सरसाइज और मैच द फॉलोइंग हमने कंप्लीट कर लिया पेज नंबर 78 में जो था आपके। आज जो हम इसकी जो remaining exercise and question answer complete करेंगे तो देखें इसको। क्वेश्चन नंबर 3 आप देखिए, रीराइट दी सेंटेंस करेक्टली। सेंटेंस दिए हुए हैं, इनमें कुछ कमियां हैं, उन कमियों को दूर करना है, उसको ठीक करके आपने दोबारा से लिखना है। पहला देखो, air does not have any weight, है ना, air does not have any weight. तो एयर ये बोल रहे कि हवा का वज़न नहीं होता, तो ये तो गलत है क्योंकि हवा में भी वज़न तो होता है। हमने प्रूफ किया था कि एक तरफ बैलून लटकाया खाली और एक तरफ हमने भरा हुआ बैलून लटकाया, तो देखा कि बैलून भरे हुए बैलून में वज़न था। तो इसको चेंज कैसे करोगे आप, इसको लिखोगे एयर हैज़ वेट, ठीक है। तो एयर डज नॉट हैव जो है ना, डज नॉट डजेंट हट जाएगा इसका, एयर हैव वेट कर दोगे आप और एनी भी हट जाएगा, इसको पूरा ही हट जाएगा। डज नॉट हैव एनी की जगह पे आप इसको हटा करके एयर हैज़ वेट हो जाएगा, ठीक है, एयर हैज़ वेट, क्लियर है बेटा। डज नॉट हैव एनी जो है पूरा हट जाएगा और air has weight, H A S, clear है फर्स्ट का। दूसरा देखो, the air that we breathe is present in the exosphere. वो हवा जो हम सांस लेते हैं वो एयर की जो लेयर थी ना, हमने देखी थी एटमॉस्फेयर की जो लेयर थी, उन लेयर्स के अंदर हमने देखा था आपको चैप्टर के अंदर, ये जो लेयर्स हैं ध्यान रखना बेटा, ये जो है ना ये 6 लेयर्स के नाम दिए हुए हैं। ट्रोपोस्फेयर जो है फाइव, फाइव लेयर्स हैं, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मेसोस्फेयर, थर्मोस्फेयर और एक्सोस्फेयर। तो एक्सोस्फेयर का नाम उसमें दिया हुआ है, एक्चुअल में एक्सोस्फेयर सबसे ऊपर की लेयर है, ठीक है। तो क्या आएगा, the, the air that we breathe is present in the exosphere. Actual में एक्सोस्फेयर में तो हवा होती ही नहीं है, ये तो सबसे ऊपर की लेयर है हमारे एटमॉस्फेयर में, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आएगा ट्रोपोस्फेयर। क्या आएगा, the air that we breathe is present in the troposphere. Troposphere, T R O P O S P H E R E, clear है बेटा। दूसरे में यानी इसमें सिर्फ एक्सोस्फेयर जो है वो हट जाएगा, ट्रोपोस्फेयर आ जाएगा उसकी जगह पे।
थर्ड देखो, the things that make water safe for drinking are called impurities. वे चीज़ें जो पानी को सेफ करती हैं पीने के लिए उसे, उसको अशुद्ध कहते हैं, अशुद्धि कहते हैं। सही है क्या? नहीं है। तो इसमें क्या चेंज करोगे आप, या तो यहाँ पे प्योरिटीज आएगा, है ना, नहीं तो यहाँ पे सेफ, तो सेफ को हम हटा देंगे, ये सेफ नहीं रहेगा। अगर ये इम्प्योर है तो वो सेफ नहीं है। तो the things that make water unsafe हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा? अनसेफ। अनसेफ का स्पेलिंग क्या है? U N S A F E. Safe की जगह पे क्या आ जाएगा? अनसेफ हो जाएगा। The things that make water unsafe for drinking are called impurities. Clear है? अब सही हो गया ये। फोर्थ देखो, decantation means separating insoluble substances by passing them through a filter. तो फिल्टर से कोई इनसोल्यूबल चीज़ों के, इनसोल्यूबल चीज़ों को अगर कोई चीज़ सेपरेट करना है, एक्चुअल में डेकेंटेशन जो है ना बेटा, ये सोल्यूबल चीज़ें को अगर रिमूव करना है, है ना, उसके लिए है। लेकिन इनसोल्यूबल मतलब इनसोल्यूबल के लिए क्या आएगा? Decantation means separating insoluble substance by passing them through a filter. तो फिल्टर से जो चीज़ पास करके और जिस चीज़ को हमने साफ करते हैं, उस चीज़ को रिमूव करते हैं इनसोल्यूबल थिंग्स को, उसको क्या कहते हैं? फिल्ट्रेशन। तो यहाँ पे डेकेंटेशन की जगह पे क्या आ जाएगा? फिल्ट्रेशन आ जाएगा बेटा, क्योंकि फिल्टर से साफ करने वाली चीज़ है ना, उसको हम क्या कहेंगे? फिल्ट्रेशन। तो चैप्टर में आपको बताया था कि फिल्ट्रेशन जो है वो है कि जो चीज़ इनसोल्यूबल चीज़ें हैं जो उसमें से फिल्टर से पास करके उसको हटाई जाती हैं। तो यहाँ पे फिल्ट्रेशन आ गया। Filtration means separating insoluble substances by passing them through a filter. ठीक है, यानी उसमें से इनसोल्यूबल चीज़ें हैं जैसे लाइक मिट्टी है या कोई सब्सटेंसेस हैं पानी के अंदर या लिक्विड के अंदर, उसको हटाने के लिए, उसकी इम्प्योरिटी को स-, स-, ठीक करने के लिए फिल्ट्रेशन करना पड़ता है। तो यहाँ पे फिल्ट्रेशन आ गया। फोर्थ देखो, टिक द ओड वन। इनमें से आपको चार चार वर्ड दिए हुए हैं, तो इसमें से कोई भी जो है एक अलग है उसको टिक करना है। ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, एयर और नाइट्रोजन। एक्चुअल में ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन तीनों जो है ये गैसेस की कंपोजिशन है, है ना। लेकिन एयर तो पूरी है, तो एयर तो खुद ही इसके अंदर तीनों चा-, तीनों चीज़ों के अंदर एयर में तो ये तीनों चीज़ होती हैं। ठीक है, तो ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और एयर, नाइट्रोजन, इसमें क्या अलग है? एयर अलग है, तो एयर में टिक करोगे, एयर को टिक करना है इसमें। मेसोस्फीयर, एक्सोस्फीयर, एंडोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, ये जो है ना, ये तीनों जो है इसमें तीन जो है एटमॉस्फेयर की लेयर है। कौन कौन सी? मेसोस्फीयर भी लेयर है, एक्सोस्फीयर भी लेयर है, ठीक है ना, इसके अंदर, और स्ट्रेटोस्फीयर भी लेयर है, बट एंडोस्फीयर लेयर नहीं है। तो इसको टिक करना है एंडोस्फीयर को, एंडोस्फीयर इसकी लेयर नहीं है एटमॉस्फेयर की।
डस्ट, ठीक है, डस्ट, एयर, जर्म्स, डर्ट, ये क्या है? ये पानी को गंदा करने वाली चीज़ें हैं। इनमें से तीन कौन कौन सी हैं? डस्ट भी पानी को इम्प्योर करती है, ठीक है, जर्म्स भी पानी को इम्प्योर करते हैं और डर्ट भी पानी को इम्प्योर करती है। एयर पानी को इम्प्योर नहीं करती, तो एयर पर टिक मारोगे यहाँ पे, एयर पानी को इम्प्योर नहीं करती। हिंट दे रखी है, हिंट इम्प्योरिटीज इन water. तो इम्प्योरिटी किस किस चीज़ से होती है? डस्ट से होती है, जर्म से होती है और डर्ट से होती है। डी दिया हुआ फिल्ट्रेशन, सेडिमेंटेशन, डेकेंटेशन और म्यूटेशन। तो इनमें से तीन तो वो चीज़ें हैं जो पानी को प्यूरिफाई करने के काम आती हैं। फिल्ट्रेशन भी पानी को प्योर करने के लिए काम आता है, सेडिमेंटेशन भी पानी को प्योर करने के काम आता है और डेकेंटेशन जो है प्रोसेस है वो भी पानी को प्योर करने के इस्तेमाल में लिया जाता है। तो ये म्यूटेशन जो है ये नहीं है, तो म्यूटेशन को आप टिक करेंगे इसमें, ठीक है। तो ये हो गया आपका टिक द करेक्ट वन। पहले का आपका एयर को टिक किया, दूसरे में मैग्नेटोस्फीयर को, तीसरे में एयर को और फोर्थ में म्यूटेशन को। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखें आप, give one word answer. One word answer आपने इसमें देना है। Layer of gases surrounding the earth, surrounding के पास, अर्थ के पास में जो सबसे नज़दीक जो लेयर है जो गैसेस की भरी हुई है सराउंडिंग द अर्थ, अर्थ के चारों तरफ, तो उसको क्या कहते हैं हम? उसको कहते हैं एटमॉस्फेयर। क्या कहते हैं बेटा उसको? एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा एटमॉस्फेयर, यानी लेयर जो गैसेस की लेयर है अर्थ के सराउंडिंग्स में, उसको क्या कहते हैं? Atmosphere. Things that make water unsafe for drinking, वे चीज़ें जो पानी को अनसेफ करती हैं पीने के लिए, उसको क्या कहते हैं? इम्प्योरिटीज़। क्या कहते हैं? इम्प्योरिटीज़, इम्प्योरिटीज़, ठीक है बेटा। I M P U R I T I E S, spell out कर दिया मैंने, देख लेना, I M P U R I T I S, ये एटमॉस्फेयर। इम्प्योरिटीज़ यहाँ पे दिया हुआ देखो, impurities that do not dissolve in water, वो इम्प्योरिटीज़ जो पानी में डिजोल्व नहीं होती उसको क्या कहते हैं? इनसॉल्यूबल। क्या कहते हैं बेटा? जो पानी में नहीं घुलती हैं, जैसे क्या नहीं घुलती? मिट्टी नहीं घुलती, नमक तो होता है तो घुल जाता है, बट इम्प्योरिटीज़ जैसे मिट्टी वगैरह है, डस्ट वगैरह है, वो नहीं घुलता है, तो उसको क्या कहते हैं? उसको क्या कहते हैं हम लोग? Insoluble. I N soluble, S O L U B L E, ठीक है बेटा, S O L U B L E, I N S O L U B L E, insoluble. Fourth देखो, method of separating insoluble substance using a filter. Filter को इस्तेमाल करते हुए अगर कोई इनसॉल्यूबल सब्सटेंस को हटाना है तो उसको क्या कहेंगे? फिल्ट्रेशन। उसको क्या कहते हैं बेटा? जैसे हमने ऊपर भी देखा था, उसको क्या कहते हैं? Filtration, F I L T E R A T I O N, ठीक है, ये फिल्ट्रेशन हो गया। अब आपने सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन को करना है। सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन क्या है? Name the three important gases present in the air. तो इसके तीनों के नाम लिखने हैं आपने, जो कि तीन गैसेस हैं हमारे एयर के अंदर, तो उन तीनों के नाम लिखने, कोई भी तीन नाम लिख दो आप। पहले लिख दो आप नाइट्रोजन, ठीक है, नाइट्रोजन, दूसरा लिखोगे ऑक्सीजन और तीसरा क्या आ जाएगा इसमें? कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड। तो nitrogen N I T R O G E N nitrogen, oxygen O X Y G E N oxygen, carbon C A R B O N carbon, dioxide D I O X I D E dioxide, nitrogen oxygen carbon dioxide. ठीक है बेटा। What are the two main type of impurities found in water? दो कौन सी टाइप हैं जो उसकी, एक तो है सोल्यूबल और एक है इनसोल्यूबल। दो टाइप की इम्प्योरिटीज होती हैं। सोल्यूबल में तो जैसे पानी में अगर नमक मिल जाए तो वो इम्प्योर हो गया, लेकिन उसमें नमक घुल जाता है। इनसोल्यूबल में जैसे कोई मिट्टी वगैरह है तो वो गिर जाती है, तो उसमें इनसोल्यूबल हो गई वो। तो कौन सी है? द टू टाइप्स, यहाँ से शुरू करोगे आप। The two, the two main type of impurities found in water are, आगे क्या लिखोगे? आर, द से शुरू करोगे इसको आंसर को। The two main types of impurities found in water are, फिर यहाँ पे नाम लिख दोगे आप सोल्यूबल एंड इनसोल्यूबल। ठीक है बेटा, स्पेलिंग आउट तो यहाँ पे आपको वर्ड्स मिल ही जाएंगे सोल्यूबल और इनसोल्यूबल के, स्पेलिंग चेक कर लेना बुक से। S O L U B L E soluble, I N S O L U B L insoluble. ठीक है, तो सोल्यूबल और इनसोल्यूबल हो गया। आप दूसरा देखो question number third, define atmosphere और इम्प्योरिटीज। एटमॉस्फेयर और इम्प्योरिटीज को डिफाइन करनी है आपने। तो पहले आप एटमॉस्फेयर को डिफाइन करोगे। एटमॉस्फेयर को डिफाइन करने के लिए आप पेज पीछे आपकी बुक में से लगवा देता हूँ मैं, तो वो आप एटमॉस्फेयर ये है, है ना, पेज नंबर 73 में। The earth is surrounded by a thick layer of gases called the atmosphere. बस इतना ही डिफाइन कर देना आप, द अर्थ से लेकर के एटमॉस्फेयर तक। तो ये क्या हो गया आपका एस यानी शॉर्ट क्वेश्चन आंसर का थर्ड क्वेश्चन, एस थ्री मतलब थर्ड का आंसर होगा, शॉर्ट क्वेश्चन के थर्ड का आंसर। पता लग गया ना आपको पेज नंबर 73 में। The earth is surrounded by a thick layer of gases called the atmosphere. यह इसकी एटमॉस्फेयर तक इसकी डिफाइन हो गई एटमॉस्फेयर की। अगर हम इसमें दूसरा दिया हुआ था इम्प्योरिटीज़ का, तो इम्प्योरिटीज़ को जो है आपने डिफाइन करनी है, इसको आप इसको मैं लगवा देता हूँ आपको। इम्प्योरिटीज़, इम्प्योरिटीज़ क्या है? इम्प्योरिटीज़ इन water, ये देखो यहाँ पे the water we drink type of the things. हाँ देखो यहाँ से आगे बताइए, इसका पेज नंबर 74 के अंदर क्या है, थिंग्स से इम्प्योरिटीज इन water में थिंग्स से शुरू करना है आपने। Things that make a water unsafe for drinking are called impurities. बस इतना ही करना है इम्प्योरिटीज तक। Things that make water unsafe for drinking are called impurities. ठीक है बेटा, ये आपका थर्ड का एस थ्री का सेकंड क्वेश्चन यानी इम्प्योरिटीज का हो गया, एस थ्री का सेकंड पार्ट, सेकंड की डिफाइन हो गई है। किसकी? इम्प्योरिटीज की डिफाइन हो गई। Things that make water unsafe are for drinking are called impurities.
अभी आप देखें question number D, name the different layer of the atmosphere. Atmosphere के डिफरेंट लेयर्स के नाम लिखने हैं, तो वो आपको मैंने बता ही दिया था। आप इसको आंसर लिखोगे, क्या लिखोगे, the different layer of the atmospheres, atmosphere are, फिर आर लगा करके उनके जो पाँच छः लेयर है, ये फाइव लेयर्स के नाम इनके देने हैं आपने। सिक्स तो ओजोन लेयर हो गया, वो तो इसी के अंदर आ जाता है ट्रोपोस्फेयर में ही। कौन कौन सी है, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मेसोस्फेयर, थर्मोस्फेयर और एक्सोस्फेयर। तो ये फाइव लेयर्स के नाम आपने लिखने हैं इसके आंसर के अंदर, ये फाइव लेयर्स। ठीक है बेटा, समझ में आ गया आपको। अभी आपने बताना एक और क्वेश्चन नंबर पाँचवा, इसका शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में ड्रा ए पाई चार्ट, एक पाई चार्ट ब-, ब-, बनाना है आपने, जो कि ये चित्र बताया कि the composition of air in the atmosphere, जो एटमॉस्फेयर के अंदर कितने परसेंटेज कौन सी गैस है उसके बारे में बताए। तो ये वाला जो डायग्राम है सेवेंटी टू नंबर पेज में कंपोजिशन ऑफ एयर के अंदर, ये वाला पाई चार्ट का डायग्राम ये बना करके यहाँ से यहाँ तक आपने इसको आंसर के अंदर दिखाना है कि सेवेंटी एट परसेंट नाइट्रोजन है, ट्वेंटी वन परसेंट ऑक्सीजन है और वन परसेंट अदर गैसेज है। ठीक है, तो इस प्रकार का डायग्राम बना करके आपने इसका आंसर देना है। तो माय डियर स्टूडेंट्स, ये आपके शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस और एक्सरसाइज हो गई। लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस जो हैं ये आपको नोटबुक में आंसर लिख करके इसको सेंड कर दूंगा। Thank you and have a nice day.